आपने हमेशा से सुना होगा कि चलना आपकी सेहत और दिल के लिए बहुत ज़रूरी है। अक्सर लोग खाना खाने के बाद, खास तौर पर डिनर के बाद वॉक करते हैं। अब अगर मैं आपसे बोलूं कि ऐसा कर कर आप एक बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं तो आप चक्कर में पड़ जाएंगे। अब चलिए हम आपको बताते हैं हमारे हेल्थ सेगमेंट सेहतनामा में कि खाना खाने के बाद हमारे लिए वॉक करना ठीक है या नहीं। खाना खाने के बाद चलने की सलाह तो दुनिया देती है, आखिर ये गलत कैसे हो सकता है? मुझे भी ऐसा ही लगा था, लेकिन वॉक करना सेहत और दिल के लिए बहुत जरूरी है। एक हफ्ते में 150 मिनट चलना जरूरी है। ये वॉक एक खास स्पीड पर होनी चाहिए। सिर्फ टहलना काफी नहीं होता दिल के लिए, इसलिए एक खास स्पीड बनाकर रखनी चाहिए। ये स्पीड पेशेंट के हेल्थ और स्टेटस पर निर्भर करती है। आमतौर पर दिल की अच्छी सेहत के लिए आपकी स्पीड कम से कम 3 से 4 किलोमीटर यानी कि 40 से 45 मिनट में, यानी कि 10 से 11 मिनट के अंदर 1 किलोमीटर चलना चाहिए। बुजुर्ग अगर उम्र 70 साल से ज्यादा है या फिर उनकी कंडीशन ज्यादा सही नहीं है तो उनकी स्पीड थोड़ी कम रखनी चाहिए। जरूरी नहीं है कि आप एक बार ही वॉक करें। वॉक करने के लिए आप 2 बार भी कर सकते हैं, 3 बार भी कर सकते हैं, सुबह भी वॉक कर सकते हैं, लंच के पहले भी वॉक कर सकते हैं, डिनर से पहले भी वॉक कर सकते हैं। कई लोगों को ये लगता है कि डिनर करने के बाद ही वॉक करना चाहिए, लेकिन कार्डियक पेशेंट या नॉर्मल पेशेंट को खाना खाने के बाद चलने की सलाह नहीं दी जाती। उसका कारण है कि जब आप खाना खाते हैं तो उसे पचाने के लिए जो ब्लड सर्कुलेशन है वो आंतों और पेट के अंदर बहुत ज्यादा हो जाता है। खून का प्रभाव दिल से हटकर पेट में चला जाता है। ऐसे में अगर आपको दिल की कोई बीमारी है तो आपको ऐसा पेन भी हो सकता है और दिल की बीमारी और भी बढ़ सकती है। इसलिए खाना खाने से एक डेढ़ घंटे बाद जब खाना पच जाए उसके बाद आपको वॉक करनी चाहिए, क्योंकि ऐसी सिचुएशन में तेज वॉक करना संभव नहीं होता। अगर खाना खाने के बाद तेज वॉक करने से दिल की बीमारी और मांसपेशियों में ज्यादा खून होना चाहिए, जिसकी वजह से वो मिल नहीं पाता, क्योंकि सर्कुलेशन का काफी खून पेट की तरफ चला जाता है। खाना खाने के एक डेढ़ घंटे बाद चलें। अगर आपको सुबह दोपहर वॉक नहीं करनी है तो कम से कम आधा घंटा दिन में जरूर चलिए। अगर हफ्ते में 5 से 6 दिन भी आप वॉक करते हैं तो वो आपकी हेल्थ के लिए काफी ज्यादा अच्छी होती है। इसके साथ ही आपको दिल की बीमारी है तो आपको तेज वॉक नहीं करनी चाहिए। अगर आपको खाना खाने के बाद वॉक करनी है तो जैसे डॉक्टर सलाह देते हैं कि आपको एक डेढ़ घंटा रुकने के बाद वॉक करनी चाहिए। आज के लिए बस इतना ही। ऐसे हेल्थी टिप्स के लिए बने रहिए हमारे चैनल the Nagari media के साथ। धन्यवाद।